हाई गाईज वल्कम तो यूटूब तो आज की इस वीडियो में हम सिखेंगे किस तरह से हम डाउनलोड करते हैं Eclipse को और किस तरह से इंस्टॉल करते हैं Eclipse को हमारे विंडोस कंप्यूटर सिस्टम के इंदर तो गाईस सबसे पहले हमें चाहिए Eclipse क्यूंकि हमें इंस्टॉल करना है Eclipse को तो Eclipse को डाउनलोड करना पड़ेगा तो यहां पर लिखेंगे हम गूगल में जाके Eclipse Xlips Xlips क्या लिख दिया है मैंने तो गूगल को पताए कि मैंने क्या लिखा तो यहां पर जातने है आ गया E www.eclips.org.downloads इसके उपर हम क्लिक कर देंगे तो यहां पर कुछ इस तरह का वैपेज ओपन होके आएगा और हमें डिरेक्ट आप्शन मिल जाएंगी डाउनलोड करने की Eclipse को लेकिन हम इसमें क्लिक नहीं करेंगे क्यूंकि हो सकता है कि आप में से कुछ लोग डाउनलोड क इसमें तो डाउनलोड पैकेजिस में हम क्लिक करेंगे और कुछ इस तरह का पेज उपन होके आएगा अब एक और चीज मैं आपको बता दूँ अगर आप विंडोस के लिए इंस्टॉल कर रहें तो साइड में आपका ऑप्शन मिलेगी स्लेक करने की Windows, Linux, Mac अगर आप Linux के ल जैसे कि हमें Eclipse for Java EE मिल जाएगा, Eclipse for C, C++ developers के लिए मिल जाएगा, Eclipse for PHP, इसी तरह से various जो हैं हमारे पास version है Eclipse के, आप अपने लिए कोई भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसके आपको need है, अगर आपको Java के लिए चाहिए तो Java के लिए डाउनलोड कीजिए, अगर आपको C के चाहिए तो C के लिए डाउनलोड कीजिए, अगर PHP के लिए तो PHP के लिए डाउनलोड कीजिए, मेर को यहां पर चाहिए C के लिए, तो मैं यहां पर डाउनलोड करूँगा, C के लिए तो यहां पर आपको एक option मेरेगी 32 bit की या 64, अगर आपका system 64 bit है तो 64 के लिए डाउनलो में क्लिक करना है और यहां पे donation देने की जरूरत नहीं है आपकी मर्जिया donation देनी या नहीं देनी तो अब मैं download करेंगे इसको 200 MB की जो है ये total file है तो इसे download करेते हैं download तो अब download होने लग गई है लेकिन मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है Eclipse Java EE तो मैं उसे इंस्टॉल करके दिखाता हूँ किस तरह से उसे इंस्टॉल करते हैं तो उस folder को open कीजिए जहां पर आपने डाउनलोड कर रखा है Eclipse को तो मैंने यहां पर डाउनलोड किया था Eclipse J Neon तो यह पुराना version मेरे पास है पहले से तो मैं इसे इंस्टॉल करके दिखाता हूँ आपको तो यह हमारे पास full package में आता है Eclipse हमें सिर्फ extract करना होता है इस चीज़ को और वो already installed होता है हमारे पास यह information आपको मैं पहले दे दूँ ओके तो यह हमने डाउनलोड किया था website से अब इसमें राइख करेंगे फिर open कर लेते हैं इस चीज़ को और उसके बाद हमें से extract करना है तो wizard में क्लिक करेंगे और इसके बाद चूस कीजिए folder जहां पर आपको extract करना है इस चीज़ को तो मैं D drive के अंदर करूंगा और फिनिश अब इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा और उसके बाद यह पूरा का पूरा extract हो जाएगा और हमारे पास जो है सीधे ही से launch करने की option आज जाएगी और फिर हम इसे launch कर पाएंगे installation करने की कोई जरूरत नहीं होती हमें इसमें ओके गाईस तो यहां पे जब यह extract हो जाएगा तो कुछ इस तरह से automatically आपके पास window open होके आजाएगी अगर ना आए तो कोई बात नहीं आपको सिर्फ उस्ट drive के अंदर जाना है जहां पर आपने extract किया इस चीज़ को तो हमने extract किया था D drive के अंदर तो D में मैं जाओंगा और eclipse नाम का folder बन चुका होगा eclipse में क्लिक करेंगे और यहां पर सीधे run कराने के option आ गई यह रही तो इसमें जैसे मैं क्लिक करूंगा यह run हो जाएगा installation करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है इसमें यह पहले सी एक package के अंदर आता है आपको सिर्फ extract करना होता है और यह काम करना start कर देता है हो सकता है कि आगे जाके यह पुराने वर्जंस में आपको इसे install करना पड़े लेकिन फिलाल यह सब कुछ नहीं करना पड़ता सिर्फ extract करना होता है और यह चल पड़ता है तो डबल क्लिक करता हूं इसमें और यह स्टार्ट हो रहा है मेरे पास eclipse neon है नयवाला अभी-भी मै मैं डी के अंदर ही करूंगा और डी के अंदर सीधे और ओके और अब यह लोड होगा और हो गया अगर आप सीखना चाते हैं किस तरह से आपको इंस्टॉल करना है आप उसकी विडियो भी मैंने बनाई है आप वह भी देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी अभी मैं इसको रन होना जाते हैं अब जल्दी हो जा और यहां पर यह रन हो गया तो हमने इसे इंस्टॉल कर लिया फाइल में जाईए फिर न्यूव फा Eclipse for C या Eclipse for PHP उनमें भी यही सीम प्रोसीजर होगा तो इस तरह से हम इंस्टार करते हैं Eclipse को Windows platform में और करते हैं Eclipse को तो थेंगी सो मच फॉर वचिंग इस वीडियो और एक वर चीज में आपको बता देता हूं कि डरियेगा मत यह आपको यहाँ पर पैसे नहीं देने पड़ेंगे यह सिर्फ डोनेशन के लिए होता है अगर आपका मन करें तो आप दे सकते हैं पैसे ही ना करें त तो चलो बाइ-बाइ ठेक है कोई कुशन हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना